जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं MP B Ed M Ed B A B Ed B S C B Ed B P Ed M P Ed fourth round के बारे में। तो आपके लिए गुड न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है कि एमपी में बी एड एम एड का 4th round start होने वाला है और ये दोस्तों हमारा 11 जुलाई से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है कि हमारा जो 4th round है वो 11 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर इसका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अनाउंस कर दिया गया है। कब से कब तक फॉर्म सबमिट होंगे, Rejistration कब से कब तक होंगे, सारी इन्फॉर्मेशन को देखेंगे वीडियो के माध्यम से। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है जो कि सामने निकल कर आ रही है। जैसा कि देख पा रहे हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि अनाउंस कर दिया गया है और 10 जुलाई को रात्रि के समय आ चुका था ऑफिशियल नोटिफिकेशन। यहाँ पर हम बात करेंगे बी एड एम एड, जैसा कि देख पा रहे हैं B Ed M Ed B P Ed B Ed M Ed, ठीक है, B A B Ed B S C B Ed B L Ed तथा बी एड के जो भी स्टूडेंट हैं, इन आप सभी स्टूडेंट के लिए एक नया अतिरिक्त चरण स्टार्ट किया गया है। या तो आप इसे 4th round कह सकते हैं या आप इसे एडिशनल राउंड भी कह सकते हैं, ठीक है। वैसे अगर हम बात करें एन सी टी ई के जितने भी कोर्स होते हैं, इन्हें इस कोर्स में जब कोई एडिशनल राउंड आता है या अतिरिक्त चरण आता है तो वहाँ पर तो हम एडिशनल राउंड कहते हैं, लेकिन यूजी और पीजी के अंतर्गत जो अतिरिक्त राउंड आते हैं वहाँ पर हम सीएलसी राउंड कहते हैं। तो यहाँ पर हम काफ़ी यूट्यूबर्स हैं जो कि वीडियो बना रहे हैं कि सीएलसी राउंड स्टार्ट कर दिए गए, सीएलसी राउंड स्टार्ट कर दिए गए। हम सीएलसी राउंड नहीं कहेंगे, सीएलसी राउंड नहीं है दोस्तों, ये हमारा एडिशनल राउंड है। यहाँ पर नोटिफिकेशन में भी क्लियर मेंशन किया गया है। या तो आप 4th round कहिए या आप एडिशनल राउंड कहिए, बात एक ही है, ठीक है। यहाँ पर आप सीएलसी नहीं कह सकते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन देना मेरा काम है, इसलिए मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए अतिरिक्त चरण के बारे में हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो 11 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा 15 जुलाई तक यहाँ पर चलेगा। यहाँ पर हम Rejistration कर पाएंगे 15 जुलाई तक, यहाँ पर हम Choice Filling कर पाएंगे, ये दोनों काम हम कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद में अगर हम बात करें तो अगर आपके फॉर्म में कुछ गलतियां हो जाती हैं तो उसे आप एडिट भी करवा पाएंगे। जैसा कि सॉरी, यहाँ पर एडिट का डेट अलग है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जो कि 16 जुलाई तक। अगर आपके फॉर्म में एडिट करवाना है, कोई गलती हो गई है तो 18 जुलाई तक एडिट करवा पाएंगे। आपकी Rank Merit List आएगी 19 जुलाई को और यहाँ पर आपकी आएगी अलॉटमेंट लेटर की लिस्ट जो 25 जुलाई को। अगर आपका किसी कॉलेज में नाम आ जाता है तो फिर 25 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक आप अपना एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने के बाद में आपको फिर से अपने गवर्नमेंट कॉलेज में जा करके, यानी कि हेल्प सेंटर पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट फिर से आपको भौतिक रूप से उपस्थित होकर साथ ही अपने समस्त दस्तावेजों को सत्यापन करवाकर अपना एडमिशन कंफर्म करवाना पड़ेगा। तो ये पूरी प्रक्रिया है जो कि मैंने आपको समझा दी है यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। इसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन वीडियो एक अलग से अपलोड करूंगा जिसमें मैं सारी चीज़ें बताऊंगा।
कि कैसे क्या चीज़ें हमें करनी है। अभी आप इतना समझ लीजिए कि आपके लिए गुड न्यूज़ है, जो कि हमारे लिए अतिरिक्त चरण है वो आ चुका है। जैसा कि देख पा रहे हैं, दैनिक भास्कर में भी न्यूज आई थी कि बीएड प्रवेश के लिए आज से शुरू होगी एक और राउंड की काउंसलिंग, पंद्रह तक होंगे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन। अगर हम यहाँ पर बात करें बीएड में टोटल उनसठ हज़ार के आसपास जो सीटें थी उसमें से अभी भी प्रेजेंट में ग्यारह हज़ार से ज़्यादा सीटें खाली हैं, ठीक है, ग्यारह हज़ार से ज़्यादा अभी भी सीटें खाली हैं। भोपाल के अगर हम बात करें चौंसठ कॉलेज में केवल पचपन सौ सीटें खाली हैं, ठीक है, पचपन सौ सीटों में सिर्फ सात सौ सीटें खाली हैं, ठीक है, यानी कि पचपन सौ सीटें थी जिसमें सात सौ खाली हैं केवल और केवल भोपाल में। अगर हम ऑल एमपी में बात करें तो ग्यारह हज़ार से सीटें, ग्यारह हज़ार से ज़्यादा सीटें अभी भी प्रेजेंट में खाली हैं। तो इस वजह से क्या है, यहाँ पर एडिशनल राउंड है जो कि आया है। अगर हम टोटल सीटों की बात करें तो लगभग लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा सीटें खाली हैं। देखिए इंदौर से भी यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही है हमारे सामने। अगर हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देखें तो बीएड की अगर हम टोटल सीटों की, खाली सीटों की संख्या देखें, सीटें टोटल कितनी है, अट्ठावन हज़ार सात सौ पचास, जिसमें से ग्यारह हज़ार चार सौ पैंतालीस सीटें खाली हैं। एम एड में टोटल तीन हज़ार दो सौ पचहत्तर सीटें हैं, जिसमें से एक हज़ार आठ सौ उनतीस सीटें खाली हैं। बी ए बी एड में तीन हज़ार चार सौ पचास सीटें हैं, जिसमें से एक हज़ार आठ सौ उनतीस सीटें खाली हैं, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन है और टोटल सीटें बीस परसेंट से ज़्यादा खाली हैं। अगर हम दूसरे कोर्सेज के बारे में बात करें, बी ए बी एड में एक हज़ार आठ सौ उनतीस, B S C B Ed में एक हज़ार उनतालीस, बी पी एड में पाँच सौ चालीस और एम पी एड में एक सौ एक सीटें खाली हैं अभी भी प्रेजेंट में पूरे ऑल एम पी में। तो बात समझ में आ रही है, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये सीटें खाली थी इस वजह से क्या है, जो कि अतिरिक्त चरण अनाउंस किया गया है। तो इतनी सीटें खाली हैं आप देख लेना, ठीक है, जिससे क्या है आपको परेशानी नहीं होगी। इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था आपको पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल सके एडिशनल राउंड के बारे में। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।